Hello friends, welcome to my YouTube channel unique channel में। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं हमारा आज के वीडियो। तो फ्रेंड्स हमने जैसे कि देख लिया है ये क्या है, हमारा छत्तीसगढ़ का मैप है, ठीक है। तो इसमें हमने सरगुजा डिवीज़न को कंप्लीट कर चुके हैं, उसके बाद हम कंप्लीट कर चुके हैं हमारा बिलासपुर डिवीज़न को भी कंप्लीट कर चुके हैं, और हम रायपुर डिवीज़न को भी कंप्लीट कर चुके हैं, और हमारा दुर्ग डिवीज़न को भी हमने कंप्लीट कर चुका है। और हम आ गए थे छत्तीसगढ़ के सबसे लास्ट डिवीज़न जो कि है हमारा बस्तर डिवीज़न, ठीक है। तो बस्तर डिवीज़न में हमने कौन कौन से ज़िले जिसको कंप्लीट कर चुके हैं चुके हैं उसको मैं एक बार आप लोगों को बता देता हूँ। उसके बाद हम जो है आज का ज़िला जो देखने वाले हैं उसको हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कांकेर ज़िला जिसको हमने कंप्लीट कर चुका है। उसके बाद हम कोंडागांव ज़िले को भी कंप्लीट कर चुके हैं। उसके बाद हम बस्तर ज़िले को भी जो है कंप्लीट कर चुके हैं। उसके बाद हम नारायणपुर ज़िले को भी जो है कल के वीडियो में हमने कंप्लीट कर चुका है। तो अब हम आज देखने वाले हैं हमारे बीजापुर ज़िले को आज हम स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स आ जाते हैं हमारे बीजापुर ज़िले के मैप में। तो फ्रेंड्स जैसे कि आप लोग देख रहे हैं ये क्या है, हमारा बीजापुर जिले का मैप है, ठीक है। तो चलिए मैं इसमें बता देता हूँ सबसे पहले हम क्या देखते थे आप लोग को बता दे रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहले हम इसमें देखते हैं, इसमें हम सबसे पहले क्या देखते हैं कौन कौन से ज़िले हैं और कौन कौन से जो राज्य इससे जो है बॉर्डर बनाती है, ठीक है। तो उसको हम सबसे पहले देखते हैं। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं ये पश्चिम पूर्व की ओर किससे बना रहा है, हमारा दंतेवाड़ा जिले से बना रहा है, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं पूर्व की ओर है हमारा दंतेवाड़ा जिले से बना रहा है। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं नीचे की ओर हमारा सुकमा जिले से बना रहा है, ठीक है। नीचे की ओर किससे बना रहा है, सुकमा जिले से बना रहा है, ठीक। नीचे की ओर आप लोग देख सकते हैं सुकमा जिले से बना रहा है। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं हमारा ऊपर की ओर नारायणपुर जिले से बना रहा है, ठीक है। और थोड़ा सा हिस्सा कोंडागांव जिले का भी ले रहा है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। और उसके बाद बस्तर से भी हमारा पूर्व साइड से बस्तर की बस्तर से भी बना रहा है और दंतेवाड़ा जिला से भी पूर्व की ओर से बना रहा है, आप लोग देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद हम देख लेते हैं पश्चिम की ओर किससे किससे बना रहा है, ठीक है। तो पश्चिम की ओर से बना रहा है हमारा महाराष्ट्र राज्य से, ठीक है। और किससे बना रहा है, तेलंगाना से जो है, तेलंगाना ये भी क्या है एक राज्य है, उससे भी क्या है बना रहा है बॉर्डर जो कि हमारे पश्चिम की ओर है, ठीक है। तो महाराष्ट्र और तेलंगाना हमारा पश्चिम की ओर से बना रहा है, तो ये आप लोग याद रखिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए इसमें मैं नेशनल हाईवे जो बताता हूँ उसको भी आप लोग को बता देता हूँ, उसके बाद जो है हम आगे के पॉइंट्स को देखेंगे, ठीक है। तो नेशनल हाईवे यहाँ पे कौन सी आती है, यहाँ पे एक नेशनल हाईवे का क्या नाम है, एन एच सिक्सटी थ्री, ठीक है।
और ये एन एच सिक्सटी थ्री जो कि दंतेवाड़ा ज़िले से आती है और कहाँ भैरमगढ़ होते हुए बीजापुर होते हुए कहाँ निकल जाती है हमारा, ये जो है आप लोग देख सकते हैं महाराष्ट्र जिला निकल जाती, सॉरी महाराष्ट्र राज्य निकल जाती है। और एक कहाँ निकल जाती है हमारे ये जो तेलंगाना राज्य में जो है निकल जाती है। और एक जो तेलंगाना राज्य में निकलती है आप लोग देख सकते हैं यहाँ से, वो कौन सा है, N H one sixty three, ये जो कि इसकी ब्रांच है, ठीक है। ये एन एच सिक्सटी थ्री की ये N H one sixty three branch है। ओके, तो ये हो गया। और हमने ये नेशनल हाईवे को भी देख लिया जो कि यहाँ पे दो है, एक है हमारा एन एच सिक्सटी थ्री जो कि निकल जाती है हमारे ये महाराष्ट्र जिले राज्य में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे भोल भोला पट लट्टा बोल बोलपट, ठीक है, भोपाल पट है, भोपाल पट नाम लिखा है। यहाँ से एक और जो ब्रांच निकलती है वो क्या है, N H sixty three, N H one sixty three. Okay friends, तो ये हो गया हमारा कंप्लीट नेशनल हाईवे को हमने देख लिया। उसके बाद हम देख लेते हैं हमारे, हम आ जाते हैं हमारे प्रशासन में, ठीक है। तो प्रशासन में हम कौन-कौन सी चीज़ें देखते हैं आप लोग को बता दे रहा हूँ। प्रशासन में हम देखते हैं तहसील देखते हैं, ब्लॉक्स देखते हैं और हमारा जिला मुख्यालय को भी देख लेते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से। और यहाँ पे जो चार तहसील हैं और चार ब्लॉक हैं, वो जो जो है हमारे तहसील भी क्या है, ब्लॉक है चार, और ब्लॉक्स भी हमारे तहसील है जो कि चार हैं। ओके, और यहाँ का जिला मुख्यालय क्या है, बीजापुर है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से जो चार हमारे तहसील है और कौन-कौन से चार हमारे ब्लॉक्स हैं, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं भैरमगढ़, ये क्या है, तहसील ब्लॉक दोनों है। इसमें मैंने टी और बी करके नहीं लिखे क्योंकि आप लोग को समझ आ जाए, क्योंकि चारों हमारे क्या है, चारों हमारे, हमारे बी, वो चारों हमारे तहसील है और चारे, चारों हमारे ब्लॉक्स भी हैं, ठीक है। तो आप लोग याद रखिएगा। तो ये भैरमगढ़ क्या है, तहसील ब्लॉक दोनों है। उसके बाद भोपालपट्टनम, भोपालपट्टनम या नाम है इसका, ठीक है। ये जगह का क्या नाम है, भोपालपट्टनम। ये क्या है, तहसील ब्लॉक दोनों है, आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद बीजापुर क्या है हमारा, तहसील ब्लॉक दोनों है, बीजापुर भी। उसके बाद उसूर नाम है, ये भी क्या है, तहसील और ब्लॉक दोनों है, आप लोग याद रखिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो देख, तो चलिए गिन लेते हैं कितने हो रहे हैं, ठीक है। तो one two three and four, ठीक है। तो ये हो गया हमारा चार तहसील भी हो गए चार, और हमारे क्या हो गए, ब्लॉक्स भी हमारे चार हो गए। तो ये आप लोग याद रखिएगा। तो चलिए आगे देखते हैं हमारा आगे में क्या है। तो आगे है हमारा हिस्ट्री, ठीक है। तो हिस्ट्री में देख लेते हैं कौन कौन सी चीज़ें, गठन देख लेते हैं और मातृ जिला देख लेते हैं, ठीक है। तो गठन कब हुआ इस जिले का, 2007 में ये जो जिला है बीजापुर उसको बनाया गया है 2007 में, आप लोग याद रखिएगा। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद है हमारा दंतेवाड़ा से अलग होकर क्या बनी हमारा ये बीजापुर जिला है जो कि दंतेवाड़ा जिले से अलग होकर बनी है। तो क्या हो जाता है, इसकी मातृ जिला क्या हो जाएगी, दंतेवाड़ा जिला हो जाएगी। ओके फ्रेंड्स, तो ये हो गया, हमने जो है हिस्ट्री को भी अच्छे से देख लिया। उसके बाद हम आ जाते हैं हमारे भूगोल के पॉइंट्स पे। आप लोग को दिखा दे रहा हूँ मैं भूगोल में क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है।
तो ये क्या है हमारा भूगोल में है, ठीक है। तो भूगोल में हम क्या क्या देखते हैं उसको मैं एक बार आप लोग को रीड करके बता दे रहा हूँ, फिर जो है हम देखेंगे, ठीक है। तो चट्टान देखते हैं, पर्वत देखते हैं, नदियाँ देखते हैं, जलप्रपात, गुफा, राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य भी होगा तो उसको भी देख लेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं चट्टान में कौन सी चट्टान हमको मिलती है देखने के लिए। यहाँ पे दक्कन ट्रैप चट्टान हमको देखने को मिलती है और यहाँ से हमको जो क्या खनिज के तौर पर क्या मिलती है, बॉक्साइट मिलती है, ठीक है। और बॉक्साइट कहाँ से मिलती है उसको भी मैं बता दे रहा हूँ, तरली मेरा से मिलती है, ठीक है। और ये तरली मेला मेरा नाम है एक जगह का, वहाँ से जो है हमको बॉक्साइट हमको प्राप्त होती है, आप लोग याद रखिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो ये हो गया। अब पर्वत यहाँ पे देख लेते हैं कौन कौन सी यहाँ पे पर्वत है, ठीक है। तो पर्वत यहाँ पे कौन सी पर्वत है, अलबका नाम की एक पर्वत है, ठीक है, आप लोग याद रखिएगा ये क्या है, पर्वत है, अलबका नाम का पर्वत है। उसके बाद नदियाँ देख लेते हैं यहाँ पे कौन कौन सी नदी है, ठीक है। इंद्रावती नदी भद्रकाली के पास आकर संगम बनाती है गोदावरी नदी से, ठीक है। और ये जो इंद्रावती नदी है वो क्या है हमारी भद्रकाली नाम का एक जगह है, वहाँ उसके पास जाकर क्या बनाती है, संगम बनाती है। कौन सी नदी से, गोदावरी नदी से जो है संगम बनाती है। ओके फ्रेंड्स, ये हो गया। उसके बाद मैं इसमें जलप्रपात को भी बता दे रहा हूँ आप लोगों को। यहाँ पे है बोगतुम जलप्रपात है, लंकापल्ली जलप्रपात है और नम, नम्बी जलप्रपात है, ठीक है, ये हो गया। और जो चलिए फ्रेंड्स मैं इसमें नदी को जो है एक बार मैप में दिखा देता हूँ एग्जैक्ट कहाँ पे है, ताकि आप लोग अच्छे से समझ जाइएगा। ओके, तो चलिए आ जाते हैं हमारे मैप में। तो ये जो आप लोग देख रही हैं हमारे बीजापुर ज़िले का मैप है, ठीक है। तो इसमें मैं बता दे रहा हूँ कौन सी कहाँ पे है, ठीक है। तो ये वाला जो आप लोग देख रहे हैं जो कि बस्तर ज़िले से आई है और ये है हमारा, ये हमारा बीजापुर ज़िले में आ जाती है। कौन सी नदी है हमारा, इंद्रावती नदी है, ठीक है। ये जो आप लोग देख रहे हैं क्या है, इंद्रावती नदी है। फिर महाराष्ट्र ज़िले के जो है, महाराष्ट्र राज्य के जो है बॉर्डर पर बहती है हमारी इंद्रावती, ठीक है। तो ये बह रही है और यहाँ पे हमारा एक जगह है, मैंने बताया कौन सी जगह, भद्रकाली नाम का जगह आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये क्या है हमारा भद्रकाली नाम का जगह है। और यहीं पे मैंने क्या बताया, गोदावरी नदी के साथ जो है इंद्रावती, इंद्रावती नदी वो क्या बनाती है, संगम बनाती है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं एक नदी गोदावरी नदी जो कि तेलंगाना राज्य से आती है, फिर जो है हमारे जो बीजापुर ज़िले के बॉर्डर पर आ जाती है और थोड़े बॉर्डर से होते हुए फिर से निकल जाती है हमारे महाराष्ट्र राज्य में, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं ये जो बीजापुर के ज़िले के जो बॉर्डर पर है यहाँ पे ये, और यहीं पे जो है हमारे इंद्रावती नदी भी यहीं पे आ जाती है। तो इस जगह का क्या नाम है, भद्रकाली नाम है, ठीक है। यहीं पे क्या हो रहा है, हमारा गोदावरी नदी और इंद्रावती नदी का क्या हो रहा है, संगम बन रहा है, आप लोग देख सकते हैं ये रहा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा नदियाँ फ्रेंड्स। तो चलिए आगे आ जाते हैं हमारे आगे के पॉइंट्स पे, ठीक है। तो आप लोग देख लीजिए, तो हम लोग बता दिए, ठीक है, नदी हो गया और मैंने जलप्रपात को भी बता दिया। उसके बाद हम आ जाते हैं हमारे गुफा में, ठीक है। तो यहाँ पे कौन कौन सी इंपॉर्टेंट गुफा है उसको भी मैं बता देता हूँ। और यहाँ पे जो जो गुफा है वो क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखिएगा। ओके, तो चलिए देखते हैं।
तो फ्रेंड्स ये जो आप लोग देख रहे हैं नाडापल्ली, अवापल्ली और सक, आ, सकल नारायण पल्ली, ठीक है, ये क्या है हमारी गुफा है, ठीक है। और आप लोग याद रखिएगा ये जो हमारा आप लोग देख रहे हैं नाडापल्ली नाम है और अब अवापल्ली और सक, सकल नारायण, ये क्या है हमारी गुफाएं हैं, ठीक है। और ये जो तीनों गुफाएं क्या है इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो ये आप लोग क्या करिएगा याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो तीनों गुफा है ना यहाँ पे, वो क्या है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है आप लोगों के लिए। तो फ्रेंड्स चलिए आ जाते हैं हमारे राष्ट्रीय उद्यान में, ठीक है। तो राष्ट्रीय उद्यान में कौन कौन सी चीज़ें हैं उसको मैं बता दे रहा हूँ। राष्ट्रीय उद्यान में है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। और यहाँ पे कौन सी राष्ट्रीय उद्यान है, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है। और ये जो है 1978 में इसका जो है फॉर्मेशन हुआ है या फिर गठन हुआ है, आप लोग बोल सकते हैं। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान है और ये कब गठन हुआ है, 1978 में जो है बना हुआ है हमारा इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद इसकी क्षेत्रफल कितनी है, one one thousand two hundred fifty eight kilometre square है, ठीक है। और इसकी क्षेत्रफल कितनी है, One one thousand two hundred fifty eight square metre है, बारह सौ अंठावन किलोमीटर इसके स्क्वायर है, ठीक है, आप लोग याद रखिएगा। ओके फ्रेंड्स, क्षेत्रफल इसकी इतनी है। और इसको होम ऑफ बेसिन भी बोलते हैं, ठीक है, होम ऑफ बेसिन भी इसको बोलते हैं। ये जो इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान को होम ऑफ बेसिन करके भी बोलते हैं, आप लोग याद रखिएगा। इसके अंदर है कुटरू अभ्यारण्य भी है, आप लोग याद रखिएगा। इसके अंदर क्या है, कुटरू अभ्यारण्य भी है। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद और ये टाइगर रिजर्व भी है, ठीक है। और ये जो राष्ट्रीय उद्यान है हमारा इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, ये क्या है, टाइगर रिजर्व भी घोषित हो गया है, ठीक है। और छत्तीसगढ़ का पहला नेशनल पार्क भी है। और छत्तीसगढ़ में आप लोग देख सकते हैं, छत्तीसगढ़ में सबसे पहला नेशनल पार्क यही था, ठीक है, यही है हमारा ये इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान है ना, यही क्या है सबसे सबसे हमारा पहला राष्ट्रीय उद्यान है हमारे छत्तीसगढ़ का, आप लोग याद रखिएगा। तो ये क्या है, इंपॉर्टेंट भी है आप लोगों के लिए, क्योंकि सबसे पहले मतलब सबसे फर्स्ट क्या कौन सा राष्ट्रीय उद्यान हमारा बना था, तो इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान ही हमारा सबसे पहले बना था, तो आप लोग याद रखिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए आगे के पॉइंट्स पे आ जाते हैं। आगे यहाँ पे कौन कौन सी चीज़ें हैं उसको भी मैं बता दे रहा हूँ। और एक बार मैं ये जो राष्ट्रीय उद्यान है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, उसको दिखा देता हूँ एग्जैक्ट कहाँ पे है, तो आप लोग अच्छे से समझ जाइएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये जो आप लोग मैप देख रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं भैरमगढ़ के ऊपर की ओर, आप लोग समझ सकते हैं भैरमगढ़ के ऊपर की ओर क्या है हमारा राष्ट्रीय उद्यान है। आप लोग देख सकते हैं इतना जो क्षेत्र है उसमें फैला हुआ है हमारा इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान। ये मैंने लिख भी दिया है, आप लोग याद रखिएगा, ये रहा, ठीक है। तो ये हो जाता है हमारा, ये हमने क्या देख लिया, भूगोल के पॉइंट्स को देख लिया। और आगे कौन कौन सी पॉइंट है उसको भी मैं दिखा दे रहा हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए आगे देखते हैं कौन कौन सी पॉइंट है।
तो फ्रेंड्स इसके बाद है हमारा वन्यजीव अभ्यारण्य है फिर, ठीक है। वन्यजीव अभ्यारण्य को वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं कौन कौन सी वन्यजीव अभ्यारण्य है। यहाँ पे भैरमगढ़ तहसील में है वन्यजीव अभ्यारण्य, ठीक है। और भैरमगढ़ एक तहसील हमने नहीं देखी, तो वहीं पे क्या है हमारा भैरमगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य है, ठीक है। और पामेड़ में है पामेड़ वन्यजीव अभ्यारण्य, ठीक है। और पामेड़ हमने एक जगह देखी, वहाँ पे भी क्या है वन्यजीव अभ्यारण्य है। ओके, तो इन दोनों का गठन कब हुआ है? उन्नीस सौ तिरासी में गठन हुआ है इन दोनों का, ठीक है। कब बना हुआ है ये दोनों वन्यजीव अभ्यारण्य? उन्नीस सौ तिरासी में ये क्या है रेडी हुआ है, मतलब बना हुआ है। नाइनटीन एटी थ्री में जो है इसका फॉर्मेशन हुआ है इन दोनों वन्यजीव अभ्यारण्यों का। उसके बाद है भैरमगढ़ का, भैरमगढ़ तहसील का क्षेत्रफल कितना है? भैरमगढ़ जो हमने वन्यजीव अभ्यारण्य देखी इसकी क्षेत्रफल कितनी है? One thirty nine kilo kilometre square, ठीक है। तो 139 कितनी है? 139 किलोमीटर स्क्वायर है। ये जो क्षेत्रफल है भैरमगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य की, उसकी कितना है? 139 किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद जो पामेड़ वन्यजीव अभ्यारण्य हमने देखी उसका कितना है? 262 किलोमीटर स्क्वायर है, ठीक है। आप लोग याद रखिएगा ये जब ये सब पॉइंट्स को। तो चलिए फ्रेंड्स मैं इसको जो है ये कौन सी भैरमगढ़ है और क्या है हमारा एक पामेड़ है, उसको मैं दिखा दे रहा हूँ कहाँ पे है एग्जैक्ट कौन सा जीव वन्यजीव अभ्यारण्य, ठीक है। तो चलिए आ जाते हैं हमारे मैप में। तो फ्रेंड्स ये जो आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे देख सकते हैं हमारा भैरमगढ़ है, ठीक है। तो यहीं पे एक वन्यजीव अभ्यारण्य है, भैरमगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य। उसके बाद आप लोग देख सकते हैं पामेड़ नाम की जगह है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये वाला जो मैंने पॉइंट टाइप से बना दिया है ना, ये क्या है हमारा पामेड़ है, ठीक है। यहीं पे पामेड़ वन्यजीव अभ्यारण्य है, आप लोग याद रखिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए आगे आ जाते हैं हमारे आगे के पॉइंट्स पे। तो फ्रेंड्स आगे है हमारे जनजाति एवं पर्यटन है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सी जनजाति हमको मिलती है, यहाँ पे कौन सी जनजाति निवास करती है? यहाँ पे निवास करती है गदबा जनजाति, ठीक है। और पर्यटन का कौन कौन सी है उसको भी मैं बता दे रहा हूँ। पर्यटन में है भैरमगढ़ में है भैरम देव मंदिर, ठीक है। और जो हमने भैरमगढ़ देखी, भैरमगढ़ मैंने बता दिया आप लोगों को कहाँ पे एग्जैक्ट भैरमगढ़ तहसील में क्या है हमारा भैरम देव मंदिर है, ठीक है। उसके बाद भद्रकाली में है माँ भद्रकाली मंदिर, ठीक। और भद्रकाली में क्या है, मैंने एक जगह दिखाया है प्लॉट करके, वहाँ पे क्या है माँ भद्रकाली जी की मंदिर है, आप लोग याद रखिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो हमने जो है ये बीजापुर जिले को भी हमने अच्छे डिटेल में कंप्लीट कर लिया। तो फ्रेंड्स आप लोग अच्छे से देखिए मेरे वीडियोस को और लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों की आज की मेरी ये जो वीडियो है आप लोगों को पसंद आई होगी तो आप लोग लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करिए और शेयर भी करिए। ओके फ्रेंड्स, तो thank you friends and enjoy my video. Okay, तो चलिए हो जाता है हमारा आज के वीडियो यहीं तक का था।